Welcome to all exam. आज हम डिस्कस करेंगे WEEKLY CURRENT AFFAIRS. जो 25 नवंबर से लेकर 1 दिसंबर तक जितने भी IMPORTANT CURRENT AFFAIRS बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और सभी CURRENT AFFAIRS को जितने भी क्वेश्चन होंगे उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना न भूलें और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, which state of India has become India's first state to launch ERSS। India का कौन सा ऐसा स्टेट बन गया है जिसने ERSS सेवा लॉन्च की है? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ERSS होता क्या है। तो इसकी फुल फॉर्म है इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम। और ये कौन सा स्टेट बन गया है जिसने सबसे पहले emergency response support system launch किया है? हमारे पास चार ऑप्शन है, केरला, असम, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश ने अभी हाल ही में ERSS सेवा लॉन्च की है और इसका नंबर क्या है? इसका नंबर है 112। जैसे कि पुलिस की सेवा होती है, एम्बुलेंस की सेवा होती है या फिर अन्य कोई सेवा इमरजेंसी में होती है, उसके लिए हम कॉल करते हैं जब भी हमें हेल्प चाहिए होती है। उसी तरह ERSS भी है, इससे हमें सभी सुविधाएं एक ही नंबर से मिल जाएंगी और वो नंबर है 112। हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, Konkan navy exercise between India and which country. जो एक कोंकण नेवी एक्सरसाइज है एक इंडिया और किस कंट्री के बीच में शुरू हुई है? तुम्हारे पास चार ऑप्शन है, USA, UK, Canada, North Korea. तो ये हुई है शुरू इंडिया और UK के बीच। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज है ये इंपॉर्टेंट है। एक मिलिट्री एक्सरसाइज तो हमने अभी डिस्कस कर ली है, एक हम थोड़ा सा आगे भी करेंगे, तो आप इनको नोट कर लेंगे क्योंकि मिलिट्री एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। अच्छा, ये कोंकण मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू कहाँ पर हुई? तो ये शुरू हुई है इंडिया के गोवा में। आपसे इस तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कोंकण नेवी एक्सरसाइज जो कि इंडिया और यूके के बीच में, उसकी शुरुआत कहाँ पर हुई? तो ये हुई है गोवा में। और क्वेश्चन नंबर 3 है, which state launched tourism police. Tourism police जो है वो किस स्टेट ने लॉन्च की है? हमारे पास चार ऑप्शन है, छत्तीसगढ़, गोवा, नागालैंड, असम। तो ये जो टूरिज्म पुलिस है ये लॉन्च की है अभी हाल ही में नागालैंड। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अच्छा, नागालैंड से पहले एक ऐसा स्टेट है जो ऑलरेडी टूरिज्म पुलिस लॉन्च कर चुका है, तो वो कौन सा स्टेट है? वो है Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh already tourism police इससे पहले शुरू कर चुका है। अब बात हुई है नागालैंड की, तो नागालैंड के बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा और नागालैंड की जो जुडिशियरी कैपिटल है वो है गुवाहाटी में स्थित। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, Hand and hand military exercise between India and which country. जो hand and hand military exercise है ये इंडिया और किस कंट्री के बीच शुरू हुई है? ये सॉरी हैंड इन हैंड है यहाँ पर, not and. मैं PDF file में नीचे ठीक कर दूंगा, आप चाहें तो PDF file भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो hand in hand military exercise India और किस कंट्री के बीच शुरू हुई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, चाइना, नेपाल, श्रीलंका, भूटान। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए चाइना। चाइना और इंडिया के बीच में शुरू हुई है अभी हाल ही में hand in hand military exercise. अब चाइना के बारे में आपको पता होना चाहिए, चाइना की कैपिटल है बीजिंग और चाइना की करेंसी है रेनमिनबी। चाइना की कैपिटल और करेंसी दोनों ही इंपॉर्टेंट है। और एक और क्वेश्चन है, चाइना की पार्लियामेंट का नेम है नेशनल पीपल्स कांग्रेस। तो पार्लियामेंट का नाम भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 5 है, mission Raksha Gyan Shakti by DRDO is launched in. Mission Raksha Gyan Shakti जो स्टार्ट हुआ है DRDO के द्वारा लॉन्च किया गया, वो कहाँ पर लॉन्च किया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है, New Delhi, Mumbai, Pune, Chandigarh. Question number 5 का जो है सही आंसर है वो है option A New Delhi. New Delhi में शुरू किया गया है मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति। अच्छा, यहाँ पर DRDO का नाम आया तो DRDO के बारे में आपको पता होना चाहिए। DRDO की फुल फॉर्म है defence research and development organisation. और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। और इसका मोटो क्या है? इसका मोटो है strength origin is in science. और क्वेश्चन नंबर 6 है, which Bollywood personality is honoured with Sayaji Ratna award. ये सयाजी रत्न अवार्ड से किस बॉलीवुड पर्सनैलिटी को सम्मानित किया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है, अक्षय कुमार, सलमान खान, अमिताभ बच्चन, अनुपम खेर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया है सयाजी रत्न अवार्ड। अच्छा, ये अवार्ड दिया क्यों जाता है? तो ये दिया जाता है outstanding contribution in field of business, sports, art, humanity, education, governance और मेडिसिन। इस फील्ड में अगर आउटस्टैंडिंग वर्क किया हो तो उसके लिए दिया जाता है ये अवार्ड, श्यामजी रत्ना अवार्ड। और ये कब शुरू हुआ था? ये हुआ था 2013 में, 2013 में इसकी शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर 7 है, nation milk day is celebrated in. Milk day जो है वो कब मनाया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, नवंबर 22, नवंबर 23, नवंबर 26, नवंबर 28। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी नवंबर 26। अच्छा, ये मनाया क्यों जाता है? तो ये डॉक्टर वर्गेस कुरियन की बर्थ एनिवर्सरी पर मनाया जाता है। ये थे कौन डॉक्टर वर्गेस कुरियन?
तो ये थे father of India's white revolution. जो इंडिया की श्वेत क्रांति वाइट रेवोल्यूशन हुई थी उसके ये जनक थे। और ये जो ऑपरेशन फ्लड था ये भी इन्होंने ही शुरू किया था। ऑपरेशन फ्लड ये कब शुरू किया गया था? ये शुरू किया गया था 1970 में, 1917 में। और कौन सा 5 ईयर प्लान उस टाइम इम्प्लीमेंट था? तो वो था फोर्थ 5 ईयर प्लान। ये क्वेश्चन जो मैंने अभी बताया ये मैक्सिमम टाइम एग्जाम में पूछे जाते हैं कि ऑपरेशन फ्लड कब शुरू किया गया था और उस टाइम कौन सा 5 ईयर प्लान था और ये किस इंस्टीट्यूशन के फाउंडर थे। तो ये अमूल के फाउंडर थे। जो अमूल का मिल्क आता है, अमूल का बटर आता है, उसके ये फाउंडर थे doctor Verghese Kurien, V Kurien. Question number 8 है, hockey world cup 2018 started in. Hockey world cup 2018 कहाँ पर शुरू हुआ है? हमारे पास चार ऑप्शन है, गोवा, ओडिशा, केरला, वेस्ट बंगाल। तो ये हॉकी वर्ल्ड कप जो है ये शुरू हुआ है भुवनेश्वरम, ओडिशा में। इसका सही आंसर ऑप्शन बी है, ओडिशा में शुरू हुआ है। अच्छा, ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वरम, वहीं पर शुरू हुआ है ये हॉकी वर्ल्ड कप। अच्छा, कौन से स्टेडियम में शुरू हुआ है? ये हुआ है कालिंगा स्टेडियम में शुरू। और इसके म्यूजिक के कंपोजर कौन थे इसमें? तो इसके म्यूजिक के कंपोजर थे AR Rahman, जो कि हमारे सिंगर भी हैं, AR Rahman. Question number 9 है, which launch vehicle have successfully launched ISRO's HySIS satellite. तो ये इसरो का जो हाइजिस सैटेलाइट है ये कौन से लॉन्च व्हीकल ने लॉन्च किया है? हमारे पास चार ऑप्शन है, PSLV C43, PSLV C45, PSLV C46, PSLV C47। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए PSLV C43। अच्छा, PSLV आप सब जगह पढ़ रहे हैं तो PSLV की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। PSLV की फुल फॉर्म है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। और इसरो की फुल फॉर्म क्या है? इसरो की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। इसरो की फुल फॉर्म है Indian space research organisation. ISRO की स्थापना कब हुई थी? इसरो की स्थापना हुई थी 1969 में। और किसने की थी? ये की थी विक्रम अम्बलाल साराभाई ने। तो इसरो को आपको इतना आपको इसरो के बारे में पता होना चाहिए। अच्छा, प्रेजेंट टाइम में इसरो के चेयरमैन कौन है? तो के शिवान जो है वो प्रेजेंट टाइम में इसरो के चेयरमैन है। ये क्वेश्चन एलाइड सर्विसेज में पूछा गया था। और क्वेश्चन नंबर 10 है, 13th G20 summit is held in. 13वीं G20 summit कहाँ पर हुई है? हमारा क्वेश्चन नंबर, हमारा ऑप्शन है New York, Delhi, France, Argentina. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी अर्जेंटीना। ये जो 13th G20 summit थी ये स्टार्ट हुई है अर्जेंटीना। अच्छा, G20 के बारे में आपको पता होना चाहिए।
G20 जो है कितनी कंट्रीज़ का समूह है? अक्सर हम सोचते हैं कि ये 20 कंट्रीज़ का समूह है, पर ये 20 कंट्रीज़ का समूह नहीं है। इसमें 19 कंट्रीज़ हैं और यूरोपियन यूनियन है। तो यूरोपियन यूनियन के बारे में आपको पता होना चाहिए। यूरोपियन यूनियन के कितनी कंट्रीज़ जो हैं वो मेंबर हैं? इसकी 28 कंट्रीज़ जो हैं मेंबर हैं यूरोपियन यूनियन की। अभी हाल ही में रिसेंटली EU जो था, यूरोपियन यूनियन जो था, वो न्यूज़ में था, क्योंकि ब्रेक्सिट को लेकर ये न्यूज़ में था। अगर ब्रेक्सिट के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ब्रेक्सिट जो है वो ब्रिटेन को यूरोपियन यूनियन से अलग करता है। ब्रिटेन चाहता है कि वो EU से अलग हो जाए और अलग अपना काम करे, क्योंकि ब्रिटेन का मानना है कि EU के इंटरफेरेंस से ब्रिटेन में बेरोजगारी बहुत अधिक बढ़ गई है और ब्रिटेन का जितना भी पैसा EU में जाता है, यूरोपियन यूनियन में जाता है, यूरोपियन यूनियन उसको अदर कंट्रीज़ के ऊपर स्पेंड करता है। और इन दोनों के, ब्रिटेन और EU के संबंध भी कुछ अच्छे नहीं चल रहे हैं, ये मानना है ब्रिटेन का। तो अभी दिसंबर में ये डिसाइड होगा, इसी मंथ डिसाइड होगा कि ब्रिटेन जो है वो EU का हिस्सा रहेगा या नहीं रहेगा। अगर ब्रिटेन में पूर्ण बहुमत से ये बिल पास हो जाता है तो ब्रिटेन अलग हो जाएगा EU से और भारत को भी अपनी फॉरेन पॉलिसीज़ को लेकर चेंज करनी पड़ेगी। तो ये था ब्रेक्सिट के बारे में थोड़ा सा। अगर आप चाहते हैं कि हम इन मुद्दों पर, जैसे ब्रेक्सिट हो गया हमारा, CPEC हो गया, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर हो गया, इनके ऊपर हम डिटेल में डिस्कस करें, एक अलग सी वीडियो बनाएं, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं एक अलग अलग से वीडियो कंडक्ट कर सकता हूँ और उस वीडियो में हम वीकेंड पे हम उस वीडियो को बनाएंगे और उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, चाहे वो ब्रेक्सिट हो गया, CPEC हो गया, चाहे अलग ग्लोबल कोई भी मुद्दा हो गया, चाहे इंडिया के रिसेंटली मुद्दे हो गए, क्योंकि इन मुद्दों के बारे में आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 11 है, India's first international indigenous film festival will be take place in. India का जो पहला स्वदेशी फिल्म फेस्टिवल होगा वो कहाँ पर होगा? हमारे पास चार ऑप्शन है, गोवा, केरला, असम, उड़ीसा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी ओडिशा। ये जो होगा ओडिशा में होगा। 2019 में अभी होगा, अभी सिर्फ स्थान तय किया गया है कि कहाँ पर होगा, तो ये ओडिशा में होगा। क्वेश्चन नंबर 12 है, India's rank in global talent ranking. तो इंडिया का ग्लोबल टैलेंट रैंकिंग में कौन सा स्थान है? हमारे पास चार ऑप्शन है, 50, 53rd, 55th, 58th। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 53rd। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में शेयर ज़रूर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप चाहते हैं कि हम ग्लोबल के जितने भी मुद्दे हैं उनके ऊपर डिस्कस करें वीकेंड पर, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि आप अगर कमेंट करेंगे तो ही वीडियो बनेगी उसके ऊपर। Thank you for watching the video.